बातचीत होने वाली है एक मैनेजमेंट के साथ, लेकिन उससे पहले बाजार की कुछ बड़ी बातें जहां पे हमें एक चेक लेना चाहिए बाजार की चाल का। तो क्लियरली बाजार में गिरावट हावी होती हुई दिखाई दे रही है। फिलहाल भी अगर हम देखें तो चौबीस एक सौ उन्नीस के लेवल्स दिखाई दे रहे हैं और ढाई सौ अंकों के पार की कमजोरी nifty में, साढ़े सात सौ अंकों की कमजोरी sensex में, seventy nine three zero eight के लेवल्स एक परसेंट की कमजोरी के साथ। और बैंक nifty आप देखिए नौ सौ अंकों के बेहद करीब पचास छः सौ अड़तालीस के लेवल्स डेढ़ परसेंट की कमजोरी के साथ यहाँ पर कारोबार हो रहा है। तो आज का सत्र जहाँ पर गिरावट हमें चौतरफा होती हुई दिखाई दे रही है। इतना ही नहीं, स्पेसिफिक काउंटर्स जहाँ पर हम देख रहे हैं तेज़ी है तो उनमें एक एफएमसीजी पैक है जो फिलहाल तेज़ी को लेके आगे बढ़ रहा है। आईटीसी, HUL में हम देख रहे हैं कि लगभग डेढ़ से आधे परसेंट की तेज़ी है। गोदरेज कंज्यूमर तीन परसेंट भागा है। नेस्ले ब्रिटानिया में भी हम देख रहे हैं पौने एक से दो परसेंट तक की तेज़ी के साथ कारोबार होता हुआ दिखाई दे रहा है। लेकिन ऑटो शेयर आज गिरावट की सूची में सबसे आगे हैं। स्पेसिफिक काउंटर जैसे कि M&M वगैरह पाँच परसेंट टूटते हुए दिखाई दे रहे हैं। ऑयल और गैस शेयरों में भी हमें गिरावट ही दिखाई दे रही है। चेन्नई पेट्रो की बात करें सात परसेंट ये टूटता हुआ दिखाई दे रहा है। लेकिन मार्केट ब्रेथ अगर आप देखें तो ये साफ तौर से बाजार में जो गिरावट गहरा रही है उसकी तस्वीर आपको दिखा रहा है, क्योंकि एडवांसेस केवल दो सौ पचासी है। हरे निशान में जो खरीदारी की ओर शेयर्स हैं उनका जो आंकड़ा है वो दो सौ पचासी है, बाकी बाईस सौ पचासी डिक्लाइंस की ओर हैं। तो यहाँ पर हम देख रहे हैं कि बाजार में किस तरह से न सिर्फ लार्ज कैप बल्कि ब्रॉडर इंडिसेस में भी आज के सत्र में हमें बिकवाली ही दिखाई दे रही है। और ये बिकवाली हावी अब कितनी होगी, क्योंकि हम कारोबारी सत्र के अंत के बेहद करीब पहुंच गए हैं। कुछ टॉप काउंटर्स अगर हम गिरावट के लेकर आएँ तो देखिए indusind Bank सबसे बड़ा लूज़र यहाँ पे साढ़े अठारह परसेंट तक की गिरावट यहाँ पे। उसके बाद M and M, N T P C, Shriram finance, B P C L, Hero Moto, इन तमाम काउंटर्स में हम देख रहे हैं साढ़े चार से पाँच परसेंट तक की गिरावट के साथ कारोबार होता हुआ दिखाई दे रहा है। और खरीदारी में T C S, Asian Paints, Britannia, Nestle top counters ये यहाँ पर एफ एम सी जी ही दिखाई दे रही हैं, लेकिन बहुत कम और बहुत छोटी लिस्ट है nifty गेनर्स की अभी के घंटे। लेकिन कुछ सेक्टर स्पेसिफिक एक्शन, कुछ वॉल्यूम बजर्स और खबरों के चलते जो रिएक्शन देखा जा रहा है बाजार में उसकी ओर रुख करते हैं। अंश भीलवाड़ मेरे सहयोगी मेरे साथ जुड़े हुए हैं Midday Market एक्शन की हाईलाइट्स लेकर। तो अंश, बेस्ट परफॉर्मिंग सेक्टर अभी तक के लिए हम कहें तो एफएमसीजी दिखाई दे रहा है।
बिल्कुल, ना सिर्फ बेस्ट लेकिन ओनली सेक्टोरल इंडेक्स है जो ये हमें हरे निशान में दिख रहा है इस गिरते हुए मार्केट में। एफएमसीजी इंडेक्स देखें तो करीब करीब एक परसेंट की तेजी के साथ ट्रेड करता हुआ नजर आ रहा है। अगर इसमें हम स्टॉक्स देखें तो यहाँ पे हम देखेंगे सबसे पहले गोदरेज कंज्यूमर नजर आता है, तो इसके जो एक्सपेक्टेशन थे वैसे ही नंबर्स आए थे, साथ ही साथ बहुत ही पॉजिटिव बुलिश ब्रोकरेज रिपोर्ट्स भी आई है, जिसके चलते इसमें काफ़ी अच्छी तेजी होती हुई नजर आ रही है। दूसरा स्टॉक जो इंडेक्स को ऊपर ले जा रहा है वो है आईटीसी का। अब इसके आंकड़े भी अनुमान के ही आसपास आए थे, जिसके चलते इसमें अच्छी खरीदारी हो रही है।
मार्जिन छोड़ के बाकी सब नंबर्स काफ़ी फेवरेबल नजर आए थे, जिसकी वजह से इसमें पॉजिटिविटी आई है। इसके साथ साथ Marico में भी हमें खरीदारी होती हुई नजर आ रही है कुछ एक परसेंट की गेन के साथ ही। अब अगर सेक्टोरल लूजर्स की बात की जाए तो यहाँ पे हमें nifty ऑटो इंडेक्स नजर आ रहा है जो कि करीबन तीन परसेंट की बिकवाली के साथ ट्रेड कर रहा है इंडेक्स। साथ ही साथ इंडेक्स ने आज फोर मंथ के लो लेवल को भी टच कर दिया, तो यहाँ पे काफ़ी बेरिशनेस बनता हुआ नजर आता है। अगर इस लिस्ट में देखें तो यहाँ पे हमें M&M और Exide Industries और टीवीएस मोटर जैसे स्टॉक नजर आ रहे हैं, जिनमें करीबन तीन से पाँच परसेंट की बिकवाली होती हुई नजर आ रही है। अब अगर हम स्टॉक स्पेसिफिक मुड़े तो ऑल टाइम हाई स्टॉक्स में हमें Coforge एक वैसा स्टॉक है जो आज काफ़ी छाया हुआ है, क्योंकि इस गिरते हुए मार्केट में कोई स्टॉक अगर ऑल टाइम हाई टच कर रहा है तो अगर मार्केट में कोई भी रिवर्सल थोड़ा भी पुल बैक आता है तो इस स्टॉक को और सपोर्ट मिल सकता है। दरअसल Coforge के परसों नतीजे आए थे, कल जेपी मॉर्गन की ब्रोकरेज रिपोर्ट आई थी, तो तीन दिनों से ये कंटिन्यूसली ऊपर की तरफ जाता हुआ नजर आ रहा है। तीन सेशंस में Coforge ने करीबन बारह तेरह परसेंट का अपमूव ऑलरेडी दे चुका है। स्ट्रॉन्ग वॉल्यूम्स की बात करें तो यहाँ पे indusind Bank आज काफ़ी फोकस में रहा है। अनुमान के हिसाब से प्रॉफिट कुछ दो तीन परसेंट या पाँच परसेंट गिरने का ही अनुमान था, लेकिन चालीस परसेंट का ड्रॉप हुआ है, जिसके चलते इसमें और काफ़ी एक सरप्राइज के तौर पे यहाँ पे नंबर आ गया है, जिसकी वजह से आज हमें इतनी बिकवाली होती हुई नजर आ रही है। इसके साथ साथ हम देखें तो गोदरेज कंज्यूमर और आईटीसी भी ऐसे स्टॉक है जिसमें भारी वॉल्यूम के साथ ट्रेड हो रहा है, वो भी अच्छी खरीदारी के साथ। हाई डिलीवरी वाले स्टॉक्स भी देख लेते हैं आखिर में, और इस लिस्ट में देखें तो यहाँ पे हमें Torrent pharma, Shriram Finance और एलटी जैसे स्टॉक नजर आ रहे हैं जो हाई डिलीवरी बेस पे ट्रेड कर रहे हैं। तो इन स्टॉक्स पर नजर रखें।
शुक्रिया आए हैं, उसके बाद आईटीसी में अच्छी तेजी है और पूरा विश्लेषण कर रहे हैं इसको लेकर हमारे सहयोगी शरद दुबे।
जी बिल्कुल, आईटीसी में फोकस में रहेगा और आज जो है दिन के ट्रेड में one of the top gainers Nifty में रहा है और ओवरऑल इनके जो नतीजे हैं largely inline set of numbers देखने मिला है। देखा जाए तो रेवेन्यू की जो बात करें तो यहाँ पे 14 परसेंट का ग्रोथ आया है और एस्टिमेट को बीट भी किया है। हालांकि मार्जिन में ज़रूर थोड़ी प्रेशर आई है क्योंकि raw material inflation specially cigarette segment में देखने मिला है, लेकिन सेगमेंटल परफॉर्मेंस हुई है वहाँ शानदार रिकवरी देखने मिली है। एफएमसीजी की बात करें तो रेवेन्यू ग्रोथ छः परसेंट का आया था और अनुमान से ये बेहतर है। देखा जाए तो staple biscuits, snacks, for frozen snacks, dairy, premium soap, in categories में जो है अच्छी ग्रोथ देखने मिली है। होटल सेगमेंट की बात करें तो सेगमेंटल रेवेन्यू 12 परसेंट बढ़ा ईयर ऑन ईयर बेसिस पे और पोल सिर्फ 10 परसेंट का था। एग्री और होटल डिविजन्स की बात करें तो अच्छी परफॉर्मेंस भी देखने मिली है। अब पता करते हैं कि ब्रोकरेजेस क्या कहते हैं आईटीसी के बारे में और गोल्डमैन सैक्स की रिपोर्ट आई है जहां पे मेंटेन बाई रखा है और जो Target Price है उसको थोड़ा सा बढ़ा दिया है, 515 से 525 रुपये प्रति शेयर कर दिया है। दूसरे तिमाही एक स्टडी क्वार्टर था, एक वो भी एक टफ कंजम्पशन एनवायरनमेंट में जहां पे आईटीसी के एफएमसीजी डिवीजन ने भी अच्छी परफॉर्मेंस की है, अच्छी ग्रोथ सिगरेट बिजनेस में आई है। एफएमसीजी बिजनेस में मार्जिन थोड़े प्रेशर ज़रूर आए हैं इनपुट कॉस्ट के कारण, बट ओवरऑल जो है जिस तरह पियर्स का परफॉर्मेंस था उनसे बेटर आईटीसी ने किया है। एग्री बिजनेस का अच्छा क्वार्टर आया, हालांकि पेपर बिजनेस थोड़ी सी शेकी थी और होटल बिजनेस में स्ट्रेंथ आया, तो ऑफकोर्स गोल्डमैन सैक्स ने एक थम्स अप दिया। इसके कारण जो है आईटीसी में आज तेज़ी देखने मिल रही है।
शुक्रिया तमाम डिटेल्स यहाँ पर देने के लिए। तो ऑब्वियसली हम इसी के चलते स्टॉक पे भी रिएक्शन देख रहे हैं और उसी के चलते पूरा जो एफएमसीजी का पैक है, इकलौता सेक्टर है जो हरे निशान में आज के कारोबार में दिखाई भी दे रहा है। आगे बढ़ते हैं और नतीजों के को लेकर कुछ और स्टॉक्स में भी हम इम्पैक्ट देख रहे हैं, लेकिन चलिए बात करते हैं indusind Bank की। नतीजों के बाद तेज़ गिरावट यहाँ पर आती हुई दिखाई दे रही है इस बैंक में। गौरव हमारे सहयोगी समझा रहे हैं इस गिरावट के पीछे वजह।
जी हाँ, तो अगर हम indusind Bank को देखें तो एक तेज़ गिरावट हमें देखने को मिली थी और इसके मेन रीज़न ये है कि कहीं पे अगर हम नंबर्स की बात करें सेकंड क्वार्टर की तो अनुमान से कई ज़्यादा नीचे ये नंबर्स जो है हमें देखने को मिले थे। और इसमें मेन सबसे बड़ा अगर बात करें तो नेट इंटरेस्ट मार्जिन्स की, जो कि 4% लेवल पे गए हैं, 17 बिप्स का एक सीक्वेंशियल फॉल जो है हमें देखने को मिला था। और इसी के बाद बाद मेन कंसर्न जो है वो आता है आपके एमएफआई बुक पे, जो कि माइक्रो फाइनेंस बुक है। यहाँ पे अगर हम बात करें तो क्रेडिट कॉस्ट की अगर बात करें तो 2% से भी ज़्यादा क्रेडिट कॉस्ट हुआ था। हालांकि बैंक ने इस क्वार्टर में कहीं पे 500 करोड़ का प्रोविजंस लिया था कंटिजेंट प्रोविजंस में, और इसके चलते हुए कहीं पे क्रेडिट कॉस्ट एलिवेटेड दिख रहा है। बट अगर हम इस नंबर को भी हटा दें तो भी ये जो क्रेडिट कॉस्ट है वो 1.5% पे चला गया है। एमएफआई के चलते हुए कहीं पे स्लिपेजेस में भी काफ़ी ज़्यादा एक अपटिक जो है वो देखने को मिला था और वही एक सबसे बड़ा कंसर्न जो है वो बैंक के लिए अभी फिलहाल के लिए देखने को मिल रहा है। इसके अलावा अगर हम बात करें बाकी प्रॉफिटेबिलिटी की तो कहीं पे 40% का फॉल जो है हमें प्रॉफिटेबिलिटी में देखने को मिला था। एसेट्स की अगर बात करें तो वहाँ पे बैंक का कहना यह है कि कहीं पे जो अनसिक्योर्ड बुक है वहाँ पे एक स्लो डाउन हमें देखने को मिला और इसके चलते हुए कहीं पे नेट इंटरेस्ट मार्जिन में फॉल देखने को मिला था। बट आगे जाके जो आउटलुक है वहाँ पे भी एक वीकनेस बैंक की तरफ से देखने को मिला था। उन्होंने कहा है कि जो 18 टू 20% का ग्रोथ रेट था जो बैंक में पहले था वो इस साल में आना काफ़ी ज़्यादा मुश्किल है और इसके चलते हुए कहीं पे एक ग्रोथ कंसर्न जो है वो भी हमें देखने को मिला था। आगे जाके इन सब के चलते हुए अगर हम ब्रोकरेजेस की माने तो वहाँ पे भी एक काफ़ी बेरिश व्यू हमें ब्रोकरेजेस की तरफ से मिला था। कहीं पे एक Target Price में कट हमें देखने को मिला था। जैसे अगर हम बात करें आईआईएफएल की तो वहाँ पे उन्होंने Target Price में कट किया है। इसी के बाद बाद अगर हम बात करें इन्वेस्टेक की तो वहाँ पे भी Target Price कट किया था। नुवामा की अगर बात करें तो वहाँ पे उन्होंने डाउनग्रेड भी किया रेटिंग और इसी के साथ साथ Target Price जो है वो कट करके ट्वेल्व हंड्रेड एंड नाइन्टी रुपीज़ का दिया था, जो कि पहले सिक्सटीन हंड्रेड एंड नाइन्टी का था। तो एक शार्प कट जो है वो हमें देखने को मिला था, क्योंकि ब्रोकरेजेस ने कहीं पे ईपीएस में भी एस्टिमेट्स में कट किया है। और आखिर में अगर हम बात करें नोमुरा तो वहाँ पे भी एक शार्प कट हमें देखने को मिला था, जो कि पहले पंद्रह सौ अस्सी रुपये का टारगेट था वो ट्वेल्व हंड्रेड एंड ट्वेंटी रुपीज़ का किया है। तो दोनों तरफ से, बैंक की तरफ से भी एक वीकनेस देखने को मिला और ब्रोकरेजेस की तरफ से जो व्यू था वहाँ पे भी एक वीकनेस देखने को मिला। और इसी का रिजल्ट अगर हम बात करें indusind Bank के शेयर प्राइस की तो एक शार्प फॉल आज के दिन में देखने को मिला है। बट आगे जाके ये परफॉर्मेंस कैसे रहेगा ये देखना काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी रहेगा।
चलिए, शुक्रिया।